नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। nitishkumar ने जब से महागठबंधन या कहीं इंडिया गठबंधन का दामन छोड़ा है और वापसी की है एनडीए गठबंधन में, तभी से ही bihar में सियासी पारा चढ़ा हुआ है। जिस तरीके से nitishkumar ने 28 जनवरी को नौवीं मर्तबा सूबे में मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली, उसके बाद 14 दिन बाद जब 12 फरवरी को nitishkumar को अपनी एनडीए सरकार का बहुमत bihar विधानसभा में फ्लोर टेस्ट पास करके साबित करना पड़ा और उसके बाद जब तेजस्वी यादव ने bihar के 33 जिलों से होकर के अपनी जन विश्वास यात्रा निकाली, इस सब के बीच तमाम ऐसी चीजें हुई जो लगातार इस बात की ओर साफ तौर पर इशारा करती नजर आई कि bihar का सियासी पारा अभी नीचे नहीं आया है। nitishkumar ने भले ही महागठबंधन छोड़कर एनडीए गठबंधन में वापसी कर ली हो, भले ही एनडीए फ्लोर टेस्ट पास करने में कामयाब रही हो, भले ही nitishkumar को आरजेडी विधायकों ने समर्थन दे दिया हो, लेकिन अभी भी सियासी पारा चढ़ा हुआ है और वो अभी भी यहां और ऊपर जा सकता है, क्योंकि आम चुनाव आ रहे हैं, लोकसभा चुनाव आ रहे हैं। देश की 18वीं लोकसभा के चुनाव देश की दहलीज पर दस्तक दे चुके हैं। ऐसे में तमाम राजनीतिक दल अब इस कवायद में जुट गए हैं कि किस तरीके से यहां ज्यादा से ज्यादा सीटों को साधा जाए। bihar की बात है, कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता यूपी bihar से गुजरता है। केंद्र की सत्ता पे किसी राजनीतिक दल या गठबंधन को काबिज होना है तो यहां bihar को फतेह कीजिए, उत्तर प्रदेश को फतेह कीजिए और bihar पर ही चर्चा यहां पर हो रही है। उस bihar को फतेह कीजिए जिसे गढ़ माना जाता रहा है लंबे अरसे से राजद का, आरजेडी का, राष्ट्रीय जनता दल का, वो एक भी सीट 2019 के आम चुनावों में जीत नहीं पाई थी। महागठबंधन 2019 के आम चुनावों में bihar में महज एक ही सीट जीत पाया था, जिसपे कांग्रेस के इकलौते उम्मीदवार सांसद सांसद बने थे। लेकिन बात की जाए एनडीए गठबंधन की, जो 2019 के लोकसभा चुनावों में उन्नीस लोक, उनतालीस लोकसभा सीटें यहां पर जीतने में कामयाब रहा था सूबे की 40 सीटों में से, वो भी अब कुछ खासा अच्छी स्थिति में नजर नहीं आ रहा है। जिस तरीके से प्रमुख सहयोगी दलों की बात करें अगर एनडीए की, भारतीय जनता पार्टी के साथ एनडीए गठबंधन में bihar के अंदर, तो जेडीयू सबसे पहले आती है, या 2019 के हिसाब से बात करें जेडीयू उस वक्त भी इनके साथ थी, साथ ही साथ यहां पर लोजपा थी, इसके साथ अन्य कुछ और दल थे। लेकिन अब लोजपा दो हिस्सों में यहां बट चुकी है, एक तरफ जा चुकी है रामविलास राष्ट्रीय के अलावा यहां पर लोक जनशक्ति पार्टी, उसके अलावा यहां पर साथ में आती है राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी। एक और जहां एक लोजपा का यहां पर नेतृत्व करते नजर आ रहे हैं chiragpaswan, तो दूसरी ओर दूसरे धड़े में बटी लोजपा का नेतृत्व कर रहे हैं पशुपतिनाथ पारस। और इन तमाम नामों को लेकर, इन तमाम चेहरों के साथ बीजेपी की अब उलझन bihar में बढ़ती जा रही है और तमाम ऐसी चीजें हैं जो बीजेपी की bihar के अंदर चिंताएं बढ़ा रही हैं। और इन चिंताओं को लेकर ही जो तमाम सवाल हैं, उन तमाम सवालों को न्यूज रूम में मौजूद अपने सभी साथियों से जानेंगे। अमन जी यहाँ हमारे सहयोगी सबसे पहले हैं, जानेंगे अमन जी से कि अमन जी, जिस तरीके से सबसे पहले हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बड़ी जनसभा को संबोधित किया था bihar में, उसमें जो गौर करने वाली चीज ये रही थी कि chiragpaswan उस मंच पर नहीं थे। एनडीए के तमाम नेता मौजूद थे, एनडीए के तमाम सहयोगी दलों के नेता थे, chiragpaswan नहीं थे, उपेंद्र कुशवाहा नहीं थे। वो बात या कहे वो दिन ढले ज्यादा वक्त नहीं हुआ था। लेकिन अब खबर आती है कि आज यानी बुधवार को जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर bihar के दौरे पर पहुंचते हैं, वहां पर इस बार मुख्यमंत्री nitishkumar ही नहीं होते, क्या मायने निकाले जाए?
देखिए, जाहिर सी बात है, और उस बार भी ये कहा गया था nitishkumar की तरफ से कि हम जब आप पहले आए थे तो हम गायब हो गए थे, लेकिन अब गायब नहीं होंगे, अब हमेशा आपके साथ रहेंगे। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद यानी आज जिस तरह से bihar के बेतिया में रैली है और वहाँ पर pmmodi तो हैं, तमाम उनके नेता तो हैं, लेकिन nitishkumar वहाँ पर नज़र नहीं आ रहे हैं और इसके मायने निकाले जा रहे हैं कि क्या bihar में एक बार फिर से खेल बिगड़ने वाला है, क्या bihar में एक बार फिर से जो सियासी पारा है वो चढ़ने वाला है। दरअसल यूपी में जो जौनपुर सीट है वहाँ पर ये खबरें लगातार सामने आ रही थी कि जेडीयू की तरफ से जो धनंजय हैं उनको टिकट दिया जा सकता है, लेकिन जिस तरह से बीजेपी ने वहां से अपने प्रत्याशी यानी कि जो कृपा शंकर सिंह है उनको बनाया और यहाँ पर धनंजय सिंह को इग्नोर कर दिया। हालांकि ये और बात है कि फिलहाल वो एक मामले में आरोपी ठहराए गए हैं, उनको सज़ा हो सकती है, लेकिन इस पूरे मसले को अगर आप देखें तो समझ में आता है कि कुछ ना कुछ बीजेपी और जेडीयू के अंदर जो है आपस में अंतर्कलह चलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि इस तरह से nitishkumar का रैली में नहीं जाना, क्योंकि वो तो कह रहे थे कि अब हम कभी गायब नहीं होंगे, जबकि वो bihar में मौजूद हैं। आज शाम को शायद वो निकल सकते हैं दिल्ली के लिए, क्योंकि वो शायद विदेश जा रहे हैं। तो यहाँ पर स्थिति ये बन रही कि क्या अब बीजेपी और जो जेडीयू है उनके बीच में जो तालमेल था क्या वो ख़त्म होता हुआ नजर आ रहा है? क्या एक बार फिर से जो सियासी संकट bihar सरकार को लेकर है क्या वो पनपता हुआ दिखाई पड़ेगा? क्योंकि इसकी शुरुआत हम देख चुके हैं जिस तरह से बीजेपी ने लगभग पाँच सात जो विधायकों को कांग्रेस पार्टी और जे आरजेडी आरजेडी से तोड़कर अपने खेमे में मिलाया है, उससे आप ये मानकर चलिए कि बीजेपी अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रही है किसी भी परिस्थिति के लिए, और यहाँ पर अगर कोई भी मौका उसको मिलता है तो वो एक तरीके से सरकार में आने से चूकेगी नहीं।
बिल्कुल यहाँ पर चूकेगी नहीं। लेकिन अमन जी, जिस तरीके से ये बात निकल के सामने आई कि प्रधानमंत्री पहुंचे हैं, जनसभा वहां पर संबोधित कर रहे हैं, nitishkumar किसी अपने जरूरी कार्यक्रम के चलते दिल्ली आए हैं, लेकिन प्रधानमंत्री आने वाले हैं bihar, क्या ये चीज nitishkumar को सुबह ही पता लगी होगी? ऐसा हो सकता है क्योंकि प्रधानमंत्री आ रहे हैं, कई पहले, कई दिन पहले से ये कार्यक्रम तय होगा, मुख्यमंत्री को भी इस बात की भनक लगी होगी। क्या ये चीज नहीं हो सकती थी कि मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री आ रहे हैं तो मुख्यमंत्री अपना कार्यक्रम एक दिन आगे या पीछे रखें?
देखिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है, और कल सुबह उनको विदेश निकलना है तो आज का दिन पूरा उनके पास था, यहाँ पर वो इस रैली में शामिल हो सकते थे। बिल्कुल जाहिर सी बात है, क्योंकि pmmodi का जिस तरह से लगातार बैक टू बैक कह सकते हैं bihar में दौरे करना, ये बता रहा है कि bihar को लेकर वो भी बहुत चिंतित ज़रूर हैं, क्योंकि जो स्थिति पहले थी उनके लिए वो इस बार नहीं है। ऐसे में वो लगातार माहौल बनाने का प्रयास कर रहे हैं कि इस तरह से जो bihar के लोग हैं वो बीजेपी को जिस तरह दो हज़ार उन्नीस में एक तरह उनतालीस सीटें उनको उनके पूरे खेमे को दी, वही एक बार फिर से जेडीयू के साथ मिलकर और तमाम सारे दलों के साथ मिलकर वो जो कह सकते हैं कि बीजेपी है, PM मोदी है, वो ये चाहते हैं कि किसी तरह से वहाँ की जो लगभग सीटें उसके ऊपर कब्जा किया जाए। लेकिन जब आपस में इस तरह से अंतरकलह होगा, चाहे वो बीजेपी की बात करें, chiragpaswan की आप बात करें, मांझी की आप बात करें, तो यहाँ पर बीजेपी का जो सपना है वो पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो कई तरह के सवाल अब इसको लेकर उठ रहे हैं कि nitishkumar का रैली में नहीं जाना महज इत्तेफाक है, क्या कोई कार्य की मजबूरी है, या फिर अब एक बार फिर से जेडीयू और एक तरीके से कहें कि बीजेपी के बीच में अब दरारें पड़ती हुई नजर आ रही हैं यहाँ पर, और ये एक बड़ा मसला बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि तेजस्वी भी लगातार इस बात को लेकर समझ रहे हैं कि जो एनडीए कुनबा है अगर उसके अंदर कोई टूट होती है, चाहे वो chiragpaswan हो या फिर वो मांझी हो, तो वो उनको अपने अंदर खेमे में मिला सकते हैं।
अपने अंदर खेमे मिला सकते हैं। इस बात को बेहद अच्छी तरीके से तेजस्वी यादव भी अब समझते नजर आ रहे हैं। लेकिन यहां पर जो चिंताएं बीजेपी की हैं कि bihar को लेकर के खास तौर पर, क्योंकि जिस तरीके से एक सौ पचानवे सीटों पर उम्मीदवार बीजेपी आला कमान ने उतारे, उसमें एक भी bihar की सीट नहीं थी। ऐसे में एक मुख्य कारण माना जा रहा है लोजपा, रामविलास लोजपा के मुखिया chiragpaswan को लेकर के तेजस्वी यादव bihar में जनविश्वास यात्रा शुरू करते हैं। इस जनविश्वास यात्रा को लेकर के chiragpaswan कहते नजर आते हैं कि इस तरह की यात्रा, इस तरह की रैली तमाम नेताओं को करनी चाहिए। chiragpaswan प्रधानमंत्री की दो रैलियों में मौजूद नहीं होते। अब इसके क्या मतलब निकाले जाए? क्या chiragpaswan अब अपना मन बना रही हैं यहां एनडीए छोड़कर महागठबंधन में जाने का? हमारे सहयोगी शिखा यहां है, जानेंगे शिखा से कि का जिस तरीके से chiragpaswan प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ पिछले दो मंच पर मौजूद नहीं, मंच साझा करते नजर नहीं आए और तेजस्वी की जिस प्रकार से सराहना करते नजर आए थे, क्या इस बात का मतलब ये निकाला जाए कि जो दो सीटें हाजीपुर और जमुई chiragpaswan मांग कर रहे हैं बीजेपी से, अगर बीजेपी वो नहीं देती तो वे यहां पर चले जाएंगे तेजस्वी यादव के महागठबंधन की ओर?
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से यहाँ पर chiragpaswan का बर्ताव नजर आ रहा है, नरेंद्र मोदी की यहाँ पर रैलियां होती हैं लेकिन chiragpaswan उनमें शामिल होते हुए नजर नहीं आते। यहाँ पर प्रधानमंत्री की रैली हो रही है, उनके एनडीए के जो सबसे महत्वपूर्ण नेता माने जाएंगे वो नरेंद्र मोदी, उनकी यहाँ पर रैली होती है, लेकिन chiragpaswan उनको कुछ और ज़रूरी काम आ जाता है। ऐसा क्या ज़रूरी काम उनको यहाँ पर होता है कि वो प्रधानमंत्री की रैली में यहाँ पर सम्मिलित होते हुए नजर नहीं आते हैं? तो इस तरीके की तमाम बातें यहाँ पर साम-, उठती हुई नजर आती हैं कि chiragpaswan जिस तरीके का उनका रवैया अभी दिख रहा है एनडीए की तरफ, तो तमाम सवाल यहाँ उठ रहे हैं कि क्या chiragpaswan यहाँ इंडिया का रुख वापस करते हुए नजर आ सकते हैं। राजनीति में एक बात बोली जाती है कि यहाँ मतभेद अगर होता है तो मतभेद को सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन अगर मनभेद हो जाता है तो उसका कोई फिर हल नहीं निकल सकता। तो इस तरीके से फिर ये बात सामने आती है कि क्या chiragpaswan जिस चीज़ की मांग कर रहे हैं, जिस सीटों की मांग कर रहे हैं, अगर बीजेपी उन्हें नहीं देती है तो वो इंडिया गठबंधन का रुख यहाँ पर वापस कर सकते हैं। chiragpaswan जब एनडीए में आए थे तब वाकई में बीजेपी के लिए वो एक असेट बन के यहाँ पर आते हुए नजर आए थे। chiragpaswan यहाँ रामविलास पासवान की अपने साथ पूरी उनकी वो लेके आए थे, लेकिन अब जिस तरीके से एनडीए में उनका रुख नजर आता है यहाँ तक कि nitishkumar एनडीए में शामिल हो गए हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ chiragpaswan की भूमिका यहाँ धूमिल होती हुई नजर आती है। तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही उठ रहा है कि chiragpaswan।